हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्षेत्रमिति में एक नया टॉपिक सिलेंडर यानी बेलन लेकर चलते हैं। देखिए, इस बेलन के से भी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, आपको अच्छी तरह प्रैक्टिस करनी चाहिए। सबसे पहले आप जो हम फॉर्मूले बताते हैं उनको लिख लिख कर प्रैक्टिस करें, और फॉर्मूले जितनी जल्दी लर्न हो जाते हैं क्वेश्चन उतने ही आसान हो जाते हैं। आप बहुत सारी चीज़ें पढ़ी भी होती हैं लेकिन फॉर्मूले याद नहीं होते, फिर सोचते हैं कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना है, तो इसलिए फॉर्मूले का विशेष ध्यान रखें, उन्हें लिख लिख कर प्रैक्टिस करें। चलिए देखिए, शब्द है बेलन। जैसे ही वर्ड आता है बेलन तो स्टूडेंट से पूछा बेलन क्या है, तो कह देंगे चपाती को बेलने वाला आकृति बेलन है। अगर हम तुमसे पूछने के दो तीन उदाहरण बताओ बेलन के, तो वहाँ बस एक बेलन बता के रुक जाते हैं। इंग्लिश में पूछना सिलेंडर क्या है, तो जो गैस का सिलेंडर है उसे बताते हैं सिलेंडर, ऐसे समझ रहे हो ना। तो देखिए, इसमें बेलनाकार आकृति, जैसे मान लिया हमारे पास ये <clears throat> मार्कर है, तो ये जो शेप है ये बेलनाकार है। ट्यूबलाइट्स होती हैं, बेलनाकार है। जो सरिये होते हैं गोल बिल्कुल, तो वो बेलनाकार है। और जब हम इस चीज़ को देख लेते हैं कि भाई आकृति है, तो इस तरीके से आकृति बनती है। ये हमारा सिलेंडर हो गया। ऐसी हमारे पास बेलनाकार टंकियाँ होती हैं और पानी भरने के बर्तन होते हैं, आटा रखने का तास होता है इस तरीके से। तो इस आकृति को हम देखते समझ जाते हैं कि हाँ जी सिलेंडर है। तो इसके अंदर यहाँ से यहाँ तक इसकी जो हाइट बन जाती है, ये रेडियस हो जाती है। जैसे रेडियस जितनी इस सिरे की होगी उतनी रेडियस इस सिरे की होगी, क्योंकि टू एंड्स है हमारे पास। ये जो वर्ड लिखा हमने आर, ये आधार की त्रिज्या है, आधार की त्रिज्या। और ये जो एच है ये ऊंचाई है, कि बेलन कितना ऊंचा है उसे हम रिप्रेजेंट करते हैं एच से। अब देखिए, जहां जो चीज आती है उसमें सबसे पहले ध्यान रखें कि जो मेन चीज होती है कि बेलन का जो आधार है, जो बेस है, बेलन का आधार वृत्त होता है, कि जो बेस है वो सर्किल है। तो ध्यान रखें कि बेलन का आधार वृत्त होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। इसके बाद हम दो फॉर्मूले यहां से बना देते हैं कि आधार की परिधि, यानी आधार की परिधि कहते हैं या परिमाप कहते हैं। हमने वृत्त वाले टॉपिक में बताया था कि वृत्त का परिमाप क्या होता है, आप बताइए। सॉरी, वेरी गुड, टू पाई आर। तो ये पहले ही बता रखा था कि वृत्त की परिधि टू पाई आर और आधार का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर। तो आधार का क्षेत्रफल एरिया ऑफ बेस या base area pi R square. ये दो फॉर्मूले आपने वृत्त में पढ़ रखे हैं। तो हमने बताया कि जो बेलन है उसकी जो आधार है वो वृत्त है, वृत्त की परिधि या परिमाप टू पाई आर और आधार का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर। अब यहाँ एक चीज एक्स्ट्रा आ जाती है कि बेलन कितना ऊंचा है, इसको हम यहाँ तक भी छोड़ सकते हैं, और ऊंचा और ऊंचा, या इससे भी बड़ा बना सकते हैं। तो जब बेलन के फॉर्मूले पढ़ते हैं तो यहाँ से फॉर्मूले बनते हैं बेलन के लिए। फोर सिलेंडर, ठीक है, दो पृष्ठ होते हैं बेलन के, वक्र पृष्ठ और संपूर्ण पृष्ठ। अगर हम इस पेन होल्डर को या मार्कर को इस तरह से बंद कर दें ऊपर से, इसका जो बेस है इसको भी नहीं दिखा रहे आपको, इसका टॉप है इसे भी दिखा रहे, इसको हमने क्लोज कर दिया ऐसे। अब जितनी फिगर आपको दिखाई दे रही है ये सब क्या है, बेलन का वक्र पृष्ठ। अगर हम कहते हैं कि जितना पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये पूरा पार्ट, यानी कि स्टॉप को बंद कर दें और बॉटम को बंद कर दें, इससे जितना भी अलग पार्ट है इसको रेड कलर का कर दो, तो जितना कलर पर रेड होगा, जितना स्पेस रेड कलर का होगा, वो हमारा क्या रहेगा, वक्र पृष्ठ। अब कह दिया संपूर्ण पृष्ठ कर दो, तो उसका मतलब क्या है कि इस टॉप को भी और इस बॉटम को भी रेड कलर कर देंगे। तो इस स्थिति में जो बेलन का वक्र पृष्ठ है, बेलन का वक्र पृष्ठ यानी curved surface area of cylinder, C S A O cylinder, curved surface area of cylinder equal to two pi R H. ये जो वर्ड आया टू पाई आर एच, इसमें भी हमने बताया था आपको कि आधार की परिधि और इसकी ऊंचाई, इनका गुणनफल कर देते हैं। तो ये जो टू पाई आर है ये बन गया आधार की परिधि, आधार की परिधि और गुना ऊंचाई। कभी-कभी क्या होता है कि आधार की परिधि ज्ञात होती है, इसके बाद आता है बेलन का संपूर्ण पृष्ठ।
बेलन का संपूर्ण पृष्ठ, उसे कहते हैं total surface area T S A of cylinder, बेलन का संपूर्ण पृष्ठ। अब इसमें हमने क्या बताया था आपको अभी कि जो फॉर्मूला हमने पृष्ठ का लिखा है वक्र पृष्ठ का, इसमें संपूर्ण पृष्ठ निकालना तो इसका ये भी टॉप भी और इसका बॉटम भी, दोनों को ऐड कर देंगे। तो क्या सा बनता है ये बेलन का वक्र पृष्ठ प्लस इसके टू एंड्स हैं, one end and two end, तो दोनों सिरों का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ टू एंड्स। तो बेलन का वक्र पृष्ठ तो है ही, और साथ में उसके जो दो एंड्स हैं, दो सिरे हैं, उनका क्षेत्रफल भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो अभी हमने फॉर्मूला बताया था बेलन का वक्र पृष्ठ टू पाई आर एच। अब देखिए दोनों सिरों का क्षेत्रफल, यानी सिरे कितने हैं? दो, तो दो से गुणा कर दो। अब जो बेलन है उसका सिरा कैसा होता है? वृत्त। अब वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. तो यहां रख देंगे पाई आर स्क्वायर. तो two pi r h plus two into pi r square. इसमें क्या क्या कॉमन है? दोनों में टू कॉमन, पाई कॉमन, एक आर कॉमन, तो यहां बचेगा एच और यहां बचेगा आर। तो फॉर्मूला मिल जाता है two pi r h plus r. अगर फॉर्मूला याद ना हो तो चाहे हम ऐसे लिख देंगे बेलन का वक्र पृष्ठ प्लस दोनों सिरों का क्षेत्रफल, अलग अलग निकाल के उनको जोड़ दें तब भी आंसर आ जाएगा, और इकट्ठा हो तो ऐसे भी कर सकते हैं। इसके बाद बेलन का आयतन, ये होता है pi r square h, pi r square h. ये जो पाई आर स्क्वायर क्या है? आधार का क्षेत्रफल, ठीक, वेरी गुड। तो ये हो गया आधार का क्षेत्रफल। कभी कभी क्वेश्चन में आधार का क्षेत्रफल मिल जाता है, ऊंचाई मिल जाती है, गुना ऊंचाई। जैसे क्वेश्चन मिलेगा उसी फॉर्म में हम इसको फाइंड कर देंगे। वहां पे ये नहीं कहना कि जी रेडियस तो गिवन नहीं है जी, हमें इकट्ठा आधार का क्षेत्रफल मिला है, ऊंचाई मिली है, तो हमने सीधा इसका क्वेश्चन को सोल्व कर दिया। तो ये तीन फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, इन पर ही क्वेश्चंस आपको करने हैं। देखिए क्वेश्चंस में सिंपल रूप में एक फॉर्मूला और याद रख लेना, वृत्ताकार वलय जो रिंग होता है उसका क्षेत्रफल क्या होता है?
वलय का मतलब छल्ला, रिंग। इसके अंदर दो रेडियस होती हैं। जैसे मान लीजिए आप कोई छल्ला देखते हैं तो उसके अंदर दो रेडियस होती है, एक आउटर एक इनर। तो pi R one square minus R two square. ये जो आर वन है ये बाह्य त्रिज्या है और ये जो आर टू है ये आंतरिक त्रिज्या है। अगर हम इनको देखें कि पाई आर वन स्क्वायर यानी बाह्य क्षेत्रफल और पाई आर टू स्क्वायर आंतरिक क्षेत्रफल, दोनों का अंतर, और उसमें पाई कॉमन आ गया R one square minus R two square. तो ये फॉर्मूला भी याद रखना है। अब देखिए एक एग्जाम्पल लेते हैं पहले। अगर हमने कहा कि भाई रेडियस 3.5 सेंटीमीटर, एक बेलन है उसकी रेडियस है 3.5 सेंटीमीटर और उसकी ऊंचाई है 12 सेंटीमीटर। इसमें हमने कहा कि इसका सी एस ए बताओ, इसका टी एस ए फाइंड करो और इसका वॉल्यूम भी फाइंड करो। सिंपल क्वेश्चन लिख दिया बिल्कुल। Find its C S A, T S A and volume. तो यहाँ हम देखते हैं कि जो रेडियस गिवन है, जब सॉल्यूशन करेंगे इस क्वेश्चन का कि r equal to three point five, three point five को हम सिंप्लीफाई करेंगे थर्टी फाइव पॉइंट टेन, इसका पॉइंट रिमूव कर देंगे, फाइव टू जा टेन और फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो ये होगा सेवन अपॉइंट टू सेंटीमीटर। जो हाइट है यह ट्वेल्व सेंटीमीटर। अब ये कह रहा है सी एस ए बताइए। देखिए सी एस ए यानी वक्र पृष्ठ। अभी हमने बताया था बेलन का वक्र पृष्ठ होता है two pi R H, two pi R H. अब ये हाँ देखिए परिधि से कोई मतलब नहीं है क्योंकि रेडियस गिवन है और आपको पता है कि अगर पाई की वैल्यू नहीं मिलती तो रखते हैं बाईस बटे सात। अगर गिवन हो थ्री पॉइंट वन फोर तो उसे यूज करेंगे, बाईस बटे सात गिवन है तो बाईस बटे सात को यूज करेंगे, नहीं मिलती तो केवल हम बाईस बटे सात रखेंगे। बेटा एक बात का ध्यान रखना, जब हम कंपेयर करते हैं एक फिगर से दूसरी फिगर में तो हम ये देखते हैं कि पाई कांस्टेंट है तो वहां पाई की वैल्यू ना भी रखें। तो टू इंटू बाईस बटे सात, रेडियस को तो सात बटे दो, ऊंचाई को बारह, सात से सात कैंसिल, दो से दो कैंसिल, तो बारह दूनी चौबीस और बारह दूनी चौबीस और दो छब्बीस, दो सौ चौंसठ वर्ग सेंटीमीटर। फर्स्ट पार्ट ये आंसर आपका। सेकंड पार्ट टी एस ए यानी संपूर्ण पृष्ठ।
अभी हमने संपूर्ण पृष्ठ का फॉर्मूला बताया था, बताइए कौन बताएगा? गलत नहीं, याद करना पड़ेगा। ये बताता वक्र पृष्ठ प्लस दो गुना आधार का क्षेत्रफल या दोनों सिरों का क्षेत्रफल, या याद कर सकते हो two pi R H plus R. इसको ध्यान से रखें क्योंकि संपूर्ण पृष्ठ है। अब देखिए टू पाई आर तो two into twenty two upon seven into seven by two, H कितनी थी ट्वेल्व, आर कितनी है सेवन बाई टू, या हम थ्री पॉइंट फाइव भी कह सकते हैं या सेवन बाई टू कह सकते हैं। यहाँ देखिए सेवन से सेवन कैंसिल, टू से टू कैंसिल, तो बाहर तो गया ट्वेंटी टू, इनका एलसीएम ले लें टू, ट्वेल्व टू या ट्वेंटी फोर प्लस सेवन, तो twenty two into thirty one upon two, इससे कैंसिल कर दें इलेवन टाइम्स, इलेवन वन जा इलेवन, वन कैरी, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, वन थर्टी फोर, तो थ्री फोर्टी वन वर्ग सेंटीमीटर। तो आप देखोगे कि जो संपूर्ण पृष्ठ होगा वो हमेशा वक्र पृष्ठ से ज्यादा होगा क्योंकि इसके अंदर दो सिरे भी जुड़ जाते हैं। अब आयतन पूछता है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर यानी बेलन का आयतन, बेलन का आयतन, इसका फॉर्मूला, हाँ yes very good, pi R square H, pi R square H, pi के लिए twenty two point seven, radius seven by two, जब स्क्वायर है तो टू टाइम्स <clears throat> और हाइट थी ट्वेल्व। देखिए सेवन से सेवन कैंसिल, टू फोर जा टू सिक्स जा ट्वेल्व और टू थ्री जा सिक्स, तो ये हो गया आपका twenty two into seven into three, multiply कर लेंगे सात या इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस, हासिल लेके चार, इक्कीस दूनी बयालीस चार छियालीस, तो ये आयतन है, तो चार सौ बासठ घन सेंटीमीटर ये इसका आयतन होगा। तो बच्चों जब रेडियस और हाइट गिवन हो और हमसे कोई भी चीज़ पूछी जाए C S A, T S A या वॉल्यूम, तो हम सीधे सीधे फॉर्मूले को रखते हैं और कैलकुलेशन कर देते हैं। तो ये इस टाइप के क्वेश्चन एमसीक्यूज में या वेरी शॉर्ट में कोई भी एक पर्टिकुलर पूछ लिया जाता है। अब बात आती है कि भाई हम आकृति वाले क्वेश्चंस कैसे करें, कैसे बनाएं। देखिए बाईस सेंटीमीटर लंबे और अठारह सेंटीमीटर चौड़े एक टुकड़े को मोड़कर अठारह सेंटीमीटर ऊंचा एक बेलन बनाया गया है।
इस प्रकार बने हुए बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। देखिए हमारे हमारे पास एक ये पेपर है, इसकी टू साइड्स गिवन है, ये लेंथ है, ये इसकी ब्रेथ है। इसे कहा बाईस सेंटीमीटर लंबे, अगर हम कहते हैं कि ये तो लंबाई तो है बाईस सेंटीमीटर, चौड़ाई है इसकी अट्ठारह सेंटीमीटर। इस टुकड़े को मोड़कर, इस टुकड़े को कैसे मोड़ें कि अट्ठारह सेंटीमीटर ऊंचा बेलन बनाया जाए, तो अट्ठारह सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई रखनी है हमें, तो इसका मतलब क्या है कि ऊंचाई की तरफ से इसको मोड़ देंगे, ऊंचाई के सिरे को ऊंचाई के सिरे से मिला देंगे तो ये बेलन बन गया। ठीक है, तो इसकी ऊंचाई है अट्ठारह सेंटीमीटर। तो ये जो मुड़ा है पार्ट, ये कौन सा पार्ट मुड़ा है, बाईस सेंटीमीटर वाला। और जब ये बाईस सेंटीमीटर वाला पार्ट मुड़ गया तो क्या बना, ये एक वृत्त बन चुका है। तो जो सर्किल बना है ये, तो इसकी परिधि क्या हो गई, टू पाई आर. तो ये जो टू पाई आर है आधार की परिधि, वो बन जाएगी हमारी बाईस सेंटीमीटर। अगर हम इसी दफ्ती के टुकड़े को उल्टा मोड़ देते इस तरीके से, तो अब इसकी ऊंचाई अट्ठारह नहीं है, इसकी ऊंचाई कितनी होगी, बाईस सेंटीमीटर, और परिधि बन गई अट्ठारह सेंटीमीटर। तो इन दोनों आकृति के हम आयतन ही पूछ सकते हैं आपसे कि भाई कौन सी आकृति का आयतन ज़्यादा होगा। एक तो आकृति ये है जो हमने सेकंड टाइम बनाई है, और एक पहले बनाई है, कितना होगा बेटा? नहीं, इसका ज़्यादा कैसे हो जाएगा? इसकी हाइट मत देखो, इसका बेस भी तो देखो कितना कम है, तो इसका आयतन कम होगा जब आप फाइंड करेंगे, इसे कैलकुलेशन करके देखना, और इसका आयतन जो पहले फोल्ड किया था उसका आयतन ज़्यादा होगा, क्योंकि इसका स्पेस, इसका जो परिधि बनी थी वो ज़्यादा थी। आप देख सकते हैं हाइट भले ही थोड़ा कम थी लेकिन परिधि बहुत बड़ी ज़्यादा थी। तो आयतन निकालने के लिए हम देखते हैं पाई आर स्क्वायर, तो जब आर ज़्यादा होगी तो उसका वर्ग भी ज़्यादा होगा। तो अब यहाँ लिखा है इसने कि जो लंबाई दी गई है बाईस सेंटीमीटर लंबाई और अठारह सेंटीमीटर चौड़ाई। अब इसने कहा दफ्ती के टुकड़े को मोड़कर, क्योंकि दफ्ती के टुकड़े को मोड़कर जो कार्डबोर्ड दिया गया है उसे हमें फोल्ड करना है, अट्ठारह सेंटीमीटर ऊंचा बेलन बनाया गया है।
अब देखिए इसमें, इसलिए बेलन के आधार की परिधि, बेलन के आधार की परिधि, ये जो परिधि होगी ये इसकी लंबाई के बराबर होगी, बराबर दफ्ती के टुकड़े की लंबाई। देखिए ऊंचाई तो बन गई, इसकी चौड़ाई 18 सेंटीमीटर थी, 18 सेंटीमीटर ऊंचा बना दिया गया। तो आधा की परिधि टू पाई आर, और ये दफ्ती के जो टुकड़े की लंबाई है वो है हमारी 22 सेंटीमीटर। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात गुना आर बराबर बाईस, और आर बराबर ये जो सात भाग में गुना में चला जाएगा तो सात गुना बाईस, और ये दो गुना बाईस ऊपर है, ये भाग में आ जाएगा तो दो गुना बाईस, बाईस से बाईस कैंसिल, तो सात बटे दो सेंटीमीटर। अब ये लिखा इस प्रकार बने हुए बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। अब देखिए कितना सिंपल हो गया कि आर आपके पास आ गई सात बटे दो। जब आर सात बटे दो है और जो बेलन की ऊंचाई है वो अट्ठारह सेंटीमीटर है, अट्ठारह सेंटीमीटर। अब आप देखते हैं कि रेडियस भी हमारे पास है और ऊंचाई भी हमारे पास है, तो केवल आयतन निकालना है। जैसे पहला क्वेश्चन क्या था इससे पहले, अब बेलन का आयतन या प्राप्त बेलन का आयतन या बने बेलन का आयतन, जो सिलेंडर हमने बनाया था इस कागज को मोड़कर एक सिलेंडर बनाया, उसका हमें आयतन निकालना है। आप बताइए बेटा क्या आयतन का फॉर्मूला है? यस वेरी गुड, कि बेलन का आयतन आपने बताया पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, रेडियस आपकी सात बटे दो है लेकिन उसका स्क्वायर है तो सात बटे दो गुना सात बटे दो, ऊंचाई हमारे पास अट्ठारह है इस बार, गुना अट्ठारह, सात से सात कैंसिल, दो से काट दो, दो नंबर अट्ठारह और दो से काट दो ग्यारह दूनी बाईस, तो ऊपर होगा ग्यारह गुना सात गुना नौ। कैसे गुना कर लो, ग्यारह गुना सात नम तिरसठ, अब इनकी गुना कर दो, ग्यारह चार तैंतीस, सात तीन, चार छः छियासठ और तीन उनहत्तर, सिक्सटी नाइन, तो six nine three, six hundred ninety three. अब आयतन है तो क्या में होगा, घन में होगा, यूनिट क्या है मेरी सेंटीमीटर में, तो घन सेंटीमीटर। तो देखिए क्वेश्चन को देखते हुए बच्चे लगता है क्वेश्चन बहुत टिपिकल है, लेकिन जब इस क्वेश्चन की भाषा समझ लेते हो कि हमें किस तरीके से क्वेश्चंस को फोल्ड करके, जो दफ्ती का टुकड़ा है इस क्वेश्चन में ध्यान रखते हुए इसे कैसे फोल्ड करना है, एग्जाम में इसे चेंज भी कर सकते हैं हम कि मोड़कर 22 सेंटीमीटर ऊंचा एक बेलन बनाया जाता है। तो क्या कर दोगे चेंज कि जब हम 22 सेंटीमीटर ऊंचा बेलन कह देंगे तो यहाँ तो कर दोगे आप 22, और आधा की परिधि जो बनेगी वो दफ्ती के टुकड़े की चौड़ाई बन जाएगी, यानी 18 बन जाएगी। उससे रेडियस आ जाएगी आपकी, और ऊंचाई आपके पास 22 है, तो फिर दूसरा आयतन निकाल सकते हो। एक ही फिगर में दो आयतन बन गए, फिर दोनों आयतनों का हम अनुपात ही पूछ सकते हैं कि इनका अनुपात क्या होगा। तो पहला आयतन बटे <clears throat> दूसरा आयतन, यानी फर्स्ट आयतन अपॉन सेकंड आयतन। या हम ये कह सकते हैं जो बेलन बने हैं इनके आयतनों में अंतर बताइए, तो बड़े जिसका आयतन अधिक होगा माइनस कम वाले का आयतन, दोनों का अंतर कर देंगे और आंसर हमारा फाइंड हो जाएगा। तो आप अपनी कॉपी पेन से लेकर इसकी प्रैक्टिस कीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आगे कंप्लीट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक व्यास दिया गया 3 मीटर, एक कुआँ है उसका व्यास दिया 3 मीटर और उसकी जो गहराई है वो 14 मीटर है, और उस कुएँ को 14 मीटर तक खोद दिया। देखिए खोदना है इस कुएँ को, तो जब मान लिया आपने फील्ड है, फील्ड में एक डायमीटर ले लिया 3 मीटर का और 14 मीटर तक इसे गहराई तक खोद दिया, तो जब इस कुएँ को खोदोगे तो इससे कोई मिट्टी निकलेगी, और जो मिट्टी निकलेगी उस मिट्टी को कुएँ के चारों ओर 4 मीटर चौड़ी एक वृत्ताकार वलय। अब क्या करेंगे हम इस मिट्टी को, अब ये तो मिट्टी निकलती जा रही है यहाँ से कुएँ से, और ये हमारा फील्ड है, तो हमने इसको यहीं फैला दिया 4 मीटर की ऊंचाई तक, तो 4 मीटर हमने चबूतरा बना दिया है ऐसे, और जब इधर बढ़ गया तो ये इधर भी बढ़ जाएगा। तो हम ये देख रहे हैं कि जब ये चबूतरा बढ़ता जा रहा है तो वृत्ताकार वलय बन गया है। अब जब ये वलय बन गया तो ये कितना ऊंचा बनेगा ये बताना है। तो पहले तो कुएँ का व्यास दिया गया है, कुआँ कैसा है, बेलनाकार, ये ध्यान रखें हमेशा, सिलेंड्रिकल फॉर्म में है। बेलनाकार कुएँ का व्यास बराबर 3 मीटर। तो पहले हम इसकी त्रिज्या निकाल लेंगे, त्रिज्या होती है व्यास बटे दो, व्यास बटे दो, तो तीन बटे दो मीटर। अब जो कुएँ की गहराई है अब देखिए हम किसी चीज को नीचे से ऊपर नापते हैं तो ऊंचाई बोलते हैं, और ऊपर से जब गहराई में जाते हैं, नीचे जाते हैं तो उसे गहराई बोलते हैं। लेकिन नपती है वो एच की फॉर्म में, तो एच इक्वल टू चौदह मीटर। तो हमारे पास रेडियस भी है और ऊंचाई कह दीजिए, गहराई कह दीजिए, बात एक ही है, ये हमें दी गई है। तो कुएं से निकली मिट्टी का आयतन, सबसे पहले कुएं से कितनी मिट्टी निकली उसे निकाल लेंगे। तो कुएं से निकली मिट्टी का आयतन यानी वॉल्यूम ऑफ डग आउट, कि कितनी मिट्टी निकली, वॉल्यूम ऑफ डग आउट। तो ये फॉर्मूला क्या लगेगा, पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि सिलिंड्रिकल फॉर्म में है, pi r square h, pi की वैल्यू बाईस बटे सात। अभी हमने रेडियस फाइंड की थी थ्री अपॉइंट टू, स्क्वायर दो बार लिख देना। गहराई या ऊंचाई के रूप में चौदह सेंटीमीटर है। देखिए सात दूनी चौदह है और दो से दो कट गया, इससे ग्यारह बार काट दें तो ग्यारह गुना तीन गुना तीन, निन्यानवे घन सेंटीमीटर, सॉरी घन मीटर, क्योंकि यूनिट मीटर में है तो घन मीटर। तो कुएं से निकली मिट्टी का जो आयतन होगा वो निन्यानवे घन मीटर होगा। अब ये जो मिट्टी आई, इस मिट्टी का हमें करना क्या, देखो ये लिखा कुएं के चार और चार मीटर चौड़ी एक वृत्ताकार, एक वृत्ताकार वलय बनाते हुए, ये हमने वृत्ताकार वलय बना दिया, समान रूप से फैलाकर एक बांध बनाया जाता है, उसका डैम बना दिया, ऊंचाई चबूतरा बना दिया, और इस बांध की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो हम ये देखना है कि जो अब ये वृत्ताकार वलय बना, पहले रेडियस कितनी, थ्री बाई टू, अब ये चार मीटर हमने बढ़ा दी इस तरीके से, तो ये पहले तीन बटे दो थी और चार मीटर और बढ़ा दी, तो इसके अंदर दो त्रिज्याएं होगी, एक आंतरिक और एक बाह्य। तो यहीं से नापेंगे तो इन दोनों को हम जोड़ देंगे। वृत्ताकार वलय जो रिंग है हमारे पास, सर्कुलर रिंग, इसकी बाह्य त्रिज्या निकाल लें, आर वन बराबर, देखिए तीन बटे दो तो थी आंतरिक, और उसमें चार मीटर चबूतरा हमने बढ़ा दिया है, बांध जो है इसको जोड़ दें, दो चौक आठ, तो बच्चों ग्यारह बटे दो हो गई, ग्यारह बटे दो मीटर। और जो इस वृत्ताकार वलय की आंतरिक त्रिज्या थी उसे हमने are to कह दिया, ये हमारे पास थी तीन बटे दो मीटर। तो वृत्ताकार वलय का क्षेत्रफल निकालना पहले, वृत्ताकार वलय का क्षेत्रफल, वृत्ताकार वलय का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ रिंग। हमने बताया था कि फॉर्मूला नंबर फोर क्या बताया था बेटा? नहीं गलत, आप बताइए। यस वेरी गुड। आपने बताया कि pi R one square minus R two square. हमने पहले बताया कि आउटर का एरिया निकालना माइनस इनर का एरिया कर दें, तो पाई तो कॉमन है, आर वन हमारे पास इलेवन बाई टू और ये थ्री बाई टू, पाई इलेवन का स्क्वायर होगा वन ट्वेंटी वन, टू का स्क्वायर फोर, थ्री का नाइन अपॉन फोर, पाई के वैल्यू तो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, इनका एलसीएम फोर, तो one two one minus nine, तो ये हो गया आपका twenty two upon seven into one one two upon four. देखिए सात से काट दीजिए, सोलह सत्ते एक सौ बारह और चार चौक सोलह, तो ये आपका बाईस चौक अट्ठासी घन, सॉरी ये क्षेत्रफल है तो वर्ग मीटर, ये वर्ग मीटर जो है क्षेत्रफल आ गया वृत्ताकार वलय का। अब हमारे पास जो आयतन था वो था निन्यानवे घन सेंटीमीटर, घन मीटर। अब देखिए इसके अंदर ये पूछा कि जो चबूतरा बनेगा या जो बांध बनेगा, बांध की ऊंचाई कितनी होगी। तो माना जो बांध बनाया हमने ये एच मीटर ऊंचा बांध है, तो इसकी हमें ऊंचाई निकालनी है। तो बांध में लगी मिट्टी का आयतन, ये क्या बन जाएगा, वृत्ताकार वलय का क्षेत्रफल गुना ऊंचाई, वलय का क्षेत्रफल गुना ऊंचाई। वलय का क्षेत्रफल है आपका अठासी, ऊंचाई मान रखी हमने एच। तो देखिए ये वर्ग मीटर में था, एक मीटर इसकी और गुना हो गई तो ये बन जाएगा घन मीटर। वर्ग मीटर गुना मीटर बराबर घन मीटर। तो हमारे पास होगा अठासी गुना एच मीटर घन मीटर। अब ये जो ऊंचाई की गुना करने के बाद आयतन बन गया, ये आयतन जो सबसे पहले हमने आयतन निकाला था मिट्टी का, ये दोनों आयतन आपस में बराबर होंगे। मिट्टी कम होगी तो कम ऊंचाई का बांध बनेगा, मिट्टी ज्यादा होगी तो ज्यादा ऊंचाई का बांध बनेगा। तो प्रश्नानुसार बांध में लगी मिट्टी का आयतन बराबर कुएं से निकली मिट्टी का आयतन, कुएं से निकली मिट्टी का आयतन। तो बांध में मिट्टी लग रही है अठासी गुना एच, और जो कुएं से मिट्टी निकाली थी हमने वो थी 99 यानी निन्यानवे घन मीटर। तो एच बराबर निन्यानवे बटे अठासी। देखिए दोनों ग्यारह के पाड़े में कैंसिल हो जाएंगे, ये नाइन टाइम्स और ये एट टाइम्स। तो एच बराबर नौ बटे आठ कह दीजिए, या मिक्स फ्रैक्शन में कर दोगे तो one whole number one by eight metre. तो जो बांध है उसकी ऊंचाई बन गई नौ बटे आठ मीटर। तो अतः बने बांध की ऊंचाई बराबर one whole number one by eight metre. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं या मीटर सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं।
One whole number one by eight metre या वन बाई एट मीटर को हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये इसका फाइनल आंसर हो गया one whole number one by eight metre. Next question देखिए, छोटे क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि सिद्ध कीजिए बेलन के आयतन का दुगुना उसके वक्र पृष्ठ और आधार की त्रिज्या के गुणनफल के बराबर होता है। तो एक तो देखिए बेलन के आयतन का दुगुना है, फिर वक्र पृष्ठ और आधार की त्रिज्या गुणनफल है। हम लिखते हैं सबसे पहले बेलन का आयतन, बेलन का आयतन कौन बताएगा? आप बताइए। Very good, pi R square H, ये लिख दिया हमने। फिर कहा बेलन के आयतन का दोगुना, तो दो गुना बेलन का आयतन। अब इसका दुगना कर रहे हैं तो दो गुना पाई आर स्क्वायर एच, तो बन गया two pi R square H. अब देखिए आगे लिखता है कि बेलन का वक्र पृष्ठ और आधार की त्रिज्या का गुणनफल, बेलन का वक्र पृष्ठ गुना आधार की त्रिज्या। अब देखिए दो चीज आगे इसके अंदर, बेलन का वक्र पृष्ठ और आधार की त्रिज्या। तो वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला आपको पता ही है, टू पाई आर एच, इसमें हमें रेडियस भी गिवन होगी और ऊंचाई भी ज्ञात होगी। और साथ में जो लिखा है ना आधार की त्रिज्या, त्रिज्या को हम आर कहते हैं। तो देखिए जब दो बेस सेम हो तो उनकी पावर ऐड हो जाती है मल्टीप्लाई करते समय। तो हम यहाँ आर की गुना आर से कर रहे हैं तो आर की पावर दो हो जाएगी। टू हमारे पास है, पाई हमारे पास है और एच हमारे पास है, तो ये बन जाता है two pi R square H. तो हम ये देखते हैं कि जो पहला पार्ट था और ये सेकंड पार्ट, ये दोनों सेम आ गए। तो हम ये सिद्ध करना चाहते थे कि बेलन के आयतन का दुगुना उसके वक्र पृष्ठ और आधार की त्रिज्या के गुणनफल के बराबर होता है। तो इसलिए दो गुना बेलन का आयतन बराबर बेलन का वक्र पृष्ठ दो गुना बेलन का वक्र पृष्ठ, सॉरी बेलन का वक्र पृष्ठ गुना आधार की त्रिज्या। तो आपने देखा कि दोनों के मान बिल्कुल समान आ गए। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बेलन का आयतन का दुगना बेलन के वक्र पृष्ठ और उसकी त्रिज्या के गुणनफल के बराबर होता है। तो ये हमें सिद्ध करना था, इसे लिखते हैं हेंस प्रूव्ड या इति सिद्धम। तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। तो ये केवल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपको फॉर्मूले लर्न है अच्छी तरीके से तो आप इन क्वेश्चनों को सिंप्लीफाई कर सकते हैं इजीली। अगर आपके फॉर्मूले लर्न नहीं है तो इसके लिए आप किससे क्या पूछेंगे बताइए, कोई वैल्यू गिवन नहीं है, केवल फॉर्मूला रखा टू से मल्टीप्लाई कर दिया, फॉर्मूला रखा आर से मल्टीप्लाई कर दिया, दोनों वैल्यू सेम आ गई और कंपेयर कर दिया कि भाई ये बात सत्य है। तो इस तरीके के आपको क्वेश्चंस करने हैं। आप जब ये देखते हैं, पढ़ते हैं, तो साथ में कॉपी पेन लेकर प्रैक्टिस करते रहें और जो क्वेश्चन आपकी समझ में नहीं आता उसे हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हैप्पी लर्निंग, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।